अस्सलाम वालेकुम। तो अगर हम लोग दा का फिफ्टींथ यूज़ देखें, the is use to particularize और point out a noun. Okay, तो अगेन नाउन मैं आप लोगों को हज़ार दफ़ा बता चुकी हूँ कि नाउन क्या है। नाउन किसी भी इंसान, किसी भी जगह, किसी भी चीज़ या किसी भी जानवर के नाम को नाउन कहते हैं। तो नाउन सिंपली क्या है? नाम है, जगह, जानवर, चीज़ या इंसान का, ठीक है। किसी भी नाम को नाउन कहते हैं, ठीक है। तो दा का एक और यूज़ क्या है कि दा किसी भी नाउन को पॉइंट आउट करने के लिए यूज़ होता है। ऐसा नहीं कि हम उंगली उठाकर उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं, वो भी सिचुएशन हो सकती है, लेकिन उंगली उठाए बगैर भी कहने का मतलब ये है कि हम किसी भी चीज़ को क्या कर रहे हों, पर्टिकुलाइज कर रहे हों। What is particularize? Particularize करने का क्या मतलब है कि हम जैसे पॉइंट आउट कर रहे हो, मतलब जैसे हम खुसूसी तौर पर उसी चीज़ की बात कर रहे हो, अगले को पता हो कि हम किस चीज़ की बात कर रहे हैं। कभी ऐसा भी हो सकता है कि हम वाकई पॉइंट आउट कर रहे हो उंगली उठाकर, या कभी ऐसे हो सकता है कि वो चीज़ हमारे सामने ना हो लेकिन हमारी बात उसी तरफ इशारा कर रही हो। पॉइंट आउट का मतलब कि हमारी बात उसी चीज़ की तरफ या उसी जानवर, उसी नाम, उसी इंसान की तरफ इशारा कर रही हो, उसी चीज़ को मखसूस बनाकर बात की जा रही हो, ठीक है। तो दा का एक और यूज़ क्या है कि वो किसी भी नाउन को पॉइंट आउट करता है या पर्टिकुलाइज करता है, मतलब उसकी निशानदही करता है खुसूसी उसी चीज़ की, ठीक है। तो या आ, हमारी बात उस चीज़ का इशारा करती है, ओके। तो एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। Example number one, the teacher you are waiting for has come, ठीक है। क्या मतलब हुआ इसका? जिस टीचर का तुम इंतज़ार कर रहे थे वो आ गई हैं, ठीक। तो हमने पर्टिकुलाइज कर दिया ना उस तरफ, यानी कि हमने मखसूस कर दिया कि कौन सी टीचर आई हैं। भाई जिस टीचर का आप इंतज़ार कर रहे थे, जो टीचर आपको चाहिए थी, जिन टीचर का आप वेट कर रहे थे, वो टीचर आ गई हैं। तो पर्टिकुलाइज हो गई टीचर, या एक तरह से मेरी बात ने उन टीचर की तरफ पॉइंट आउट भी कर दिया। ज़रूरी नहीं है कि मैं उंगली उठाकर पॉइंट आउट करूं, मेरी बात ने उनकी तरफ ख़ास तौर पर उनकी तरफ इशारा किया, ठीक है। तो जब मेरी बात ख़ास तौर पर किसी की तरफ इशारा करेगी तो तब मैं उसके साथ दा लगाऊंगी। The teacher you are waiting for has come, okay. The teacher you are waiting for has come. क्यों इन टीचर के साथ दा लगा? क्योंकि ये वो टीचर हैं जिनका मैं वेट कर रही थी, जिनका वो आप वेट कर रहे थे, वो आ गई हैं। तो मैं ख़ास तौर पर उन टीचर की तरफ इशारा करके आपको उनके बारे में बता रही हूँ, ठीक है। वो पर्टिकुलाइज नाउन है। अब टीचर क्या है? नाउन है, और अब वो क्या है? पर्टिकुलाइज नाउन है, या फिर मैंने उनकी तरफ पॉइंट आउट किया है, okay. And next one, where is the new bicycle.
ओके, मतलब अगेन मैंने पर्टिकुलाइज किया कि जो न्यू बाईसाइकिल चाहिए थी या न्यू बाईसाइकिल की बात हो रही है, ली है या नहीं ली है, जो भी है, वो कहाँ है? ठीक है, मतलब ऐसा भी हो सकता है कि हम किसी से पूछ रहे हैं कि आपने न्यू बाईसाइकिल लेनी थी, ले ली क्या, कहाँ है? या ऐसा भी हो सकता है कि किसी के पास न्यू बाईसाइकिल हो और हम पूछ रहे हैं कि वो कहाँ है, दिख नहीं रही। ठीक, तो मतलब मकसद क्या है कि मैंने पॉइंट आउट कर दिया कि भैया आपके पास जो न्यू वाली बाईसाइकिल है वो कहाँ है, या आपको जो न्यू वाली बाईसाइकिल लेनी थी वो ले ली क्या, वो कहाँ है। तो मैंने क्या किया, उस बाईसाइकिल को, बाईसाइकिल क्या है, नाउन है, बाईसाइकिल क्या है, एक चीज़ का, ठीक है, बाईसाइकिल एक चीज़ का नाम है, और मैंने क्या किया है, उस बाईसाइकिल को पॉइंट आउट किया है, न्यू बाईसाइकिल बोलकर मैंने उसको अपनी बात से उस बाईसाइकिल की तरफ या उस नाउन की तरफ इशारा किया है, मैंने उस नाउन को पॉइंट आउट किया है, या मैंने उस नाउन को, उस बाईसाइकिल को पर्टिकुलाइज किया है कि भाई मैं ख़ास तौर पर न्यू बाईसाइकिल की बात कर रही हूँ, वो कहाँ है। क्लियर? तो आई होप कि द का फिफ्टींथ यूज़ क्लियर हो गया होगा। अब हम मूव करेंगे नेक्स्ट यूज़ की तरफ।